मिश्कार में नहीं हो और आप देख रहें फश्पियार जार्खन इस वक्त की बड़ी खबर जार्खन से निकल कर सामने आई है जहां पर चमपाई सोरेन के सरकार के मंत्री मंडल का समय आ गया है आज शाम चार बजे चमपाई सोरेन के सरकार का मंत्रे मंडल विस्तार होगा जहां पर राजभवन से फोन भी आ चुका है चार बजे का समय रखा गया है हम आपको बता दें कि इस बार नई सरकार में कई सारे नई चेहरों को जगह मिल रही है चमपाई सोरेन के काबनेट में हेमन सोरेन के छोटे भाई वसंत सोरेन इसके अलावा दीपक बर्वा और एक सदसे होंगे यानि कि जेमें से तीन नई चेहरे को जगह मिली है और कई ऐसे पुराने चेहरे हैं जिन्हें मायूसी हाथ लगी है अगर कॉंग्रेस के बात की जाए तो कॉंग्रेस ने अपने पुराने चेहरे पर ही भरोसा जटाया है जिसमें से बनागुपता का नाम आता है रामिश्वर है हम आपको बता दें कि जो ख़वर निकलकर सामने आई है उसमें से हेमन सरकार में मंत्री जोबा मांजी और हफिजुल हसन चमपाई क्याबिनेट मंत्री नहीं बनेंगी। कॉंग्रेस पार्टे की ओर से बनना गुपता, रामिश्वर उराव और बादल पत्र लेक एक बार फिर से मंत्री बनेंगे। कॉंग्रेस ने अपने पुराने चहरे पर ही भरोसा जता है। बतादे आपको कि जेमें की अगर बात की जाये तो जेमें कोटे से दीपक बरुवा और बैजनात राम पहली बार मंत्री बन रहे हैं। तीन नई चहरें जेमें की तरफ से जहां हेमन सोरेन के छोटे भाई बसन सोरेन है दीपक बरुवा है और इसके अलावा एक और है यानि कि तीन नई चहरे को जेमें की तरफ से मंत्री मंडल में जगह मिल रहे हैं। हेमन सोरेन को जब इडी ने गिरफतार किया था उस वक्त ही हेमन सोरेन राजभवन गए और वहां जाकर उन्हों ने अपना इस्तिफा राजपाल को सौप दिया। हेमन सोरेन ने ही अपने तमाम विधायकों की बैठक बुलाई। विधायक मंडल की बैठक में हेमन सोरेन ने जो नया चहरा सामने रखा वो चमपई सोरेन का रखा गया है। चमपई सोरेन ने शपत ग्रहन लिया और अब जारखन में चमपई सोरेन की सरकार है। हेमन सोरेन सरकार में आ गये हैं तो हेमन सोरेन की छोटे भाई बसं सोरेन को भी जगह मिली है। बसं सोरेन पहली बार मंत्री बनने जारें। इसके अलावाद दो बड़े चहरे हैं नए चहरे हैं और पुराने को इस बार फिर से मायूसी हाथ लगे। बता दे चले हम आपको कि हेमन सोरेन की जो परेशानी है वो लगातार बढ़ती जा रही है भले हेमन सोरेन ने स्तीफा दे दिया हो इस वक्त चमपई सोरेन की सरकार जहारखन में हो लेकिन हेमन सोरेन के जितने समर्थक हैं वो अब तक मायूस हैं क्योंकि हेमन सोरेन एडी मामले में हेमन सोरेन को एडी ने गिरफतार किया है और अब इसकी जो पहल है वो आगे बढ़ती जारी है हेमन सोरेन को लगातार पुष्टाज के लिए भी बुलाए जा रहा है कोट में वो पेश भी हो रहे हैं लेकिन अब तक इस मामले में और भी कोई अपडेट निकल कर सा चार बजे शाम में मंत्रियों के और भी नाम सामने आ जाएंगे कि आखिर चंपई सोडेन ने किन नए चेहरों को जगह दिया है और किन लोगों को माई सी हाथ लगी है यह तमाम खबरें शाम तका जाएगी और हम आपको तमाम खबरों से ऐसे ही रूबरू कराते रहेंगे देखते रहेगा फिर्ष्ट भ्यार चार कंट नन्यवाद पनोर्म क्रूप जो सोचता है वो करता है ये लो मुँ मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतलब ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहा अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हो अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सग अड़े अड़े आप क्यों मुमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama, luxurious, lifestyle redefined